तो हम बात कर रहे थे राहु की महादशा के बारे में। विभिन्न लग्नों में जब राहु विभिन्न भाव में स्थित हो तो राहु की महादशा आपके लिए कैसी रहेगी। हम बात कर रहे हैं मकर लगन की। मकर लगन में अगर प्रथम भाव में ही किसी जातक का राहु स्थित हो तो राहु की महादशा आप लोगों के लिए किस प्रकार से रहेगी। देखिए, मकर लगन अगर है तो आपका कैप्रिकॉर्न साइन है लगन में और मकर राशि में राहु स्थित है। ऐसा राहु आपको आपके सेल्फ एक्सप्रेशन के लिए बहुत ही बेटर अपॉर्चुनिटी देगा। जीवन में ऐसा जातक बहुत ज़्यादा हार्डवर्किंग होगा। राहु के लगन में होते हुए भी जातक काफ़ी मेहनती होगा, बहुत ज़्यादा प्रयास वो अपने जीवन में करेगा। लेकिन जातक अपनी मेहनत के द्वारा, अपने खुद के हार्डवर्क के द्वारा जीवन में सब कुछ हासिल करने का प्रयत्न करेगा और वो हासिल करेगा। साथ ही राहु का जो प्लेसमेंट है, राहु के प्लेसमेंट की वजह से जातक थोड़ा शो ऑफ अवश्य करेगा, अपने आप को बहुत ज़्यादा स्मार्ट दिखाएगा, अपने आप को बहुत ज़्यादा क्लेवरली शो करेगा। बट जातक को वो सब अचीव हो सकता है जो वो चाहता है। तो ऐसे में जातक किसी भी प्रकार के कार्य, कोई भी जीवन में अगर वो टारगेट बना लेता है उसको वो हासिल करके रहेगा। क्योंकि एक तो ये कैप्रिकॉर्न साइन है और कैप्रिकॉर्न साइन है वो शनि का साइन है। शनि अगर थोड़ा सा भी मजबूत आपके चार्ट में हुआ तो ऐसे में आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस जीवन में मिल सकती है। सक्सेस के अलावा आपको मान सम्मान, सामाजिक प्रतिष्ठा और एक अच्छा पद आपको मिल सकता है। लगन का ही राहु है तो लगन का राहु बार बार आपको आपके कार्य के लिए, आपके प्रोफेशन के लिए विदेश यात्रा का भी चांसेस देगा। तो यहाँ राहु का स्थित होना एक बहुत ही अच्छी प्लेसमेंट मानी जाएगी आप लोगों के लिए। साथ ही साथ समाज के लिए या अपने राष्ट्र के लिए आप योगदान देने वाले होंगे। ऐसा राहु है तो थोड़ा सा जातक चिंता वाला रहेगा, उसको थोड़ी घबराहट होगी या थोड़ा चिंता में अवश्य डूबा रहेगा, यानी नॉर्मल व्यक्ति की तुलना में थोड़ा हार्डवर्क ज़्यादा करना पड़ सकता है। अगर शनि कमज़ोर स्थिति में है तो जातक को उतना अप्रिसिएशन नहीं मिलेगा, बट राहु लगन में होने की वजह से वो अपने अप्रिसिएशन को पाने के लिए या मान सम्मान को पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। फिर राहु लगन में है तो ऐसा जातक अपने आप को थोड़ा ज़्यादा हार्डवर्किंग दिखाने का प्रयास करेगा। वो चेहरे से उतना ज़्यादा सुंदर नहीं होगा। अगर शनि का एस्पेक्ट भी लगन पे है तो भी फिर ज़्यादा चांसेस नहीं बनते जातक के बहुत ज़्यादा सुंदर होने के, बट एक अच्छी पर्सनैलिटी वाला ही ऐसा जातक होगा। राहु का लगन में होना जातक को काफ़ी सारे ट्रेवल करवाएगा, काफ़ी हार्डवर्क करवाएगा, काफ़ी अपने आप को लेके, अपने करियर को लेके चिंताएं देगा। इस प्रकार का राहु है तो जातक को कभी-कभी बिजनेस में लॉस हो जाता है, जातक की एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा हाई रहती हैं, लेकिन उस प्रकार से वो प्रयास नहीं कर पाता या वो कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी अवश्य देखता है अपनी लाइफ में। तो राहु का लगन में होना एक तरीके से आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है वैसे देखा जाए तो, और बहुत सारे अपॉर्चुनिटी, बहुत सारे ऐसे अवसर आपके सामने ऐसा राहु लेकर आता है।
राहु का लगन में होना जातक के स्वास्थ्य में थोड़ा उतार चढ़ाव दिखा सकता है, जातक को मेंटली काफ़ी बार डिस्टर्ब कर सकता है, जातक को हालांकि राहु बहुत सारी क्वालिटीज़ भी देता है। राहु का लगन में होना जातक को सेल्फ ऑब्सेशन देगा, खुद के बारे में ज़्यादा चिंता करने के लिए प्रेरित करेगा, खुद को ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर उठाने के लिए प्रेरित करेगा, खुद को ज़्यादा से ज़्यादा सफल बनाने के लिए ऐसा राहु प्रेरित करता ही है। बट आपको ये भी देखना पड़ेगा कि क्या लगन में कोई दूसरा ग्रह स्थित है, क्या लगन में बृहस्पति जैसा ग्रह स्थित है या बुध जैसा ग्रह स्थित है या शुक्र स्थित है, ये सब भी, तो इनका भी बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ेगा। अब हम राहु की महादशा की ही बात कर रहे हैं, तो राहु की जो महादशा है, अब आपको कब महादशा आती है, कौन सी एज में आती है, जैसे किसी का बहुत लेटर एज में दशा आ रही है, किसी को मिड एज में, या किसी को बहुत ही स्टार्टिंग समय में दशा आ रही है, तो बहुत ही गहरा इस दशा के समय का भी आपके ऊपर फर्क पड़ता है। साथ ही थोड़ा ऐसा जातक सेल्फिश अवश्य होगा, वो अपने आप को हमेशा ही प्रायोरिटी देगा, अपने कार्यों को प्रायोरिटी देगा, सामने वाले को वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देगा। यहाँ राहु है तो जातक काफ़ी क्लेवर होगा, चालाक होगा, चतुर होगा, अपने कार्यों को निपटाने में माहिर होगा, दूसरों पर हावी होने में काफ़ी अच्छा होगा, वो दूसरों को काफ़ी ज़्यादा डोमिनेट करेगा, बहस में, तर्क वितर्क में ज़्यादा अच्छा होगा, अपने काम में बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, अपने आप को बहुत स्मार्टली दिखाएगा। फिर राहु की दृष्टियों की बात कर लेते हैं, तो राहु की सबसे पहले दृष्टि पड़ेगी आपके पंचम भाव पर। पंचम भाव जहां वृषभ राशि है, वृषभ राशि पर जब राहु की दृष्टि पड़ती है, ऐसे में राहु आपको यहाँ क्रिएटिव स्किल्स बहुत सारी देते हैं, आपको आपके प्रोफेशन के लिए जो भी रिक्वायरमेंट है उन क्वालिटीज़ को आपको देते हैं। फिर पंचम को राहु देख रहा है तो थोड़ा स्पेकुलेटिव गेन आपको देता है। राहु आपको शेयर बाजार, लॉटरी, जुआ, इन सबसे बहुत फायदा दे सकता है अगर आपका शुक्र बहुत मजबूत स्थिति में है चार्ट में, तो निश्चित ही ऐसा राहु आपको काफ़ी कुछ प्रोवाइड करेगा। इस प्रकार के जातकों को बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशन रहेगी अपने संतान से, अपने जीवन में एक बहुत अच्छी लग्जरियस लाइफ जीने, एक बहुत मान सम्मान वाली, प्रतिष्ठा वाली लाइफ जीने के लिए। तो यहाँ का राहु काफ़ी ऑब्सेस्ड करके रखेगा। फिर आपकी निर्णय क्षमता, आपकी सोचने समझने की क्षमता को बहुत स्ट्रांगली ऐसा राहु प्रभावित करता है। राहु पंचम भाव को देख रहा है तो प्रेम संबंधों में अक्सर जातक को लेकर जाता है। अगर शुक्र का संबंध राहु से बन रहा हो तो ऐसा जातक प्रेम संबंधों में बहुत ज़्यादा जाएगा। लेकिन मुख्य रूप से क्योंकि ये शनि का राशि है, मकर राशि है, तो कालपुरुष के हिसाब से ये टेंथ हाउस का राशि है, इस वजह से जातक को सबसे ज़्यादा जो राहु यहाँ प्रोवाइड करेगा वो उसके कैरियर के लिए, कैरियर के लिए काफ़ी चिंता देगा। ऐसे में अब राहु आपको एक अवसर दे रहा है, जब वो पंचम भाव को देखता है तो आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग यहाँ अपॉर्चुनिटी है कि आप अपनी काबिलियत पे कितना भरोसा करते हैं, आप अपनी काबिलियत को किस प्रकार से देखते हैं। राहु का पंचम भाव को देखना हालांकि थोड़ा मानसिक रूप से उतार चढ़ाव भी दे सकता है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा अवसाद, चिंता या बेचैनी दे सकता है। राहु का पंचम भाव को देखना आपकी संतान के लिए भी कुछ हद तक अच्छा नहीं होगा। संतान से अक्सर आपके रिलेशन खराब रहेंगे, संतान आपके अकॉर्डिंग नहीं चलेगी, आपकी जैसी इच्छाएं, अभिलाषाएं या अपेक्षाएं संतान से हैं उस प्रकार से संतान काम नहीं करेगी।
फिर Rahu देखते हैं आपके सप्तम भाव को। सप्तम भाव में आपके Ketu स्थित होते हैं। अब Rahu जब सप्तम भाव को देख रहे हैं, यहाँ Rahu आपको बहुत ज़्यादा केयर करने के लिए नहीं फोर्स करता है कभी भी, जातक अपने आप की ही ज़्यादा केयर करता है। तो यहाँ थोड़ा सा वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव काफ़ी आ सकते हैं। यहाँ पे जातक को विदेश यात्रा का मौका ज़्यादा मिलता है, जातक को इधर उधर ट्रेवल करने का मौका ज़्यादा मिलता है। साथ ही जातक पार्टनरशिप में अच्छा हो सकता है, बट उसकी पार्टनरशिप बहुत लंबे समय तक नहीं चलेगी। हो सकता है कि आप पार्टनरशिप किसी के साथ कर लें अपने बिजनेस में, तो आप दूसरों पर बहुत जल्दी हावी हो सकते हैं। बट ऐसी स्थिति जहां आप लाभ पा रहे हैं लगातार, जहां आपको प्रॉफिट हो रहा है, वो स्थिति बहुत ही कम समय तक रहेगी। तो यहाँ पार्टनरशिप को थोड़ा अवॉइड करके चलें तो ज़्यादा बेहतर है। साथ ही क्या आपका शनि के साथ चंद्रमा स्थित है या शनि से संबंध बना रहा है चंद्रमा, या फिर Rahu या Ketu से चंद्रमा अगर संबंधित हो आपके चार्ट में, तो ये थोड़ा नुकसान भी दे सकता है। इस वजह से यहाँ थोड़ा पार्टनरशिप को लेके आप अवॉइड ही करें चीज़ों को तो ज़्यादा बेहतर है। फिर यहाँ Rahu है वो आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य के लिए अच्छी स्थिति नहीं दिखाता। जीवन साथी के स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा खराब स्थिति यहाँ बन सकती है। अगर चंद्रमा भी खराब है तो फिर और ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। तो एक तरीके से जातक अपने मैरिड लाइफ में, अपने रिलेशनशिप में थोड़ा डिटेच सा ही रहता है और उसके बहुत हाई एक्सपेक्टेशन अपने पार्टनर से होती है जो उसकी कभी पूरी हो ही नहीं सकती। फिर Rahu आपकी एक सेल्फ इमेज क्रिएट करता है आपकी लोगों के सामने, तो ये इमेज बहुत ज़्यादा अच्छी नज़र आ सकती है। ऐसा पर्सन बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग लोगों को नज़र आएगा, बट वो एक्चुअल में उतना हार्ड वर्किंग होगा नहीं। फिर Rahu देखते हैं आपके नाइन्थ हाउस को। अब नाइन्थ हाउस को जब Rahu यहाँ से देखते हैं, यहाँ पर Rahu आपके लिए काफ़ी अच्छी स्थिति डेवलप करते हैं। बार बार आपको विदेश यात्रा का मौका देते हैं, जातक को दूसरे कल्चर में रुचि देते हैं, दूसरे कल्चर को पहचानने में, उसको एडॉप्ट करने में जातक काफ़ी अच्छा होगा। जातक अक्सर स्पिरिचुअल भी होगा, काफ़ी सारी यात्राएं करेगा, बट वो भाग्य के भरोसे कभी भी नहीं रह सकता। उसको अपने भाग्य को जगाने के लिए काफ़ी मेहनत करनी होगी। इसके अलावा अपने पिता के साथ ऐसे जातक के कभी-कभी मतभेद हो सकते हैं। देखा जाए तो ऐसा जातक अपनी हायर एजुकेशन में अच्छा करेगा। मुख्य रूप से उसका फोकस अगर कैरियर पे रहता है तो कैरियर में वो बहुत ही अच्छी स्थिति डेवलप कर पाएगा अपने लिए। अब ये दशा आपको आती कब है? अगर देखिए शुरुआती समय में आपको ऐसी दशा आ जाती है तो आपकी संतान के लिए, यानी आपके खुद के लिए और आपके स्टडी के लिए अच्छी नहीं है। मिड एज में ऐसी दशा आती है तो संतान को लेके कुछ दिक्कतें दे सकता है Rahu. इसके अलावा प्यार मोहब्बत में कुछ नुकसान दे सकता है, बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेकिंग वाली स्थिति दे सकता है। तो यहाँ पे Rahu थोड़ा सा अच्छा नहीं कहा जाएगा उस हिसाब से, बट Rahu आप में बहुत सारी क्वालिटीज, बहुत सारी एबिलिटी भरेगा अगर लगन में है तो, और अपनी महादशा में आपको ज़्यादा से ज़्यादा मुख्य रूप से अपने करियर में सक्सेस होने के लिए प्रेरित करेगा। फिर Rahu किसी को बहुत लेटर एज में, ओल्ड एज में आ जाता है तो जातक को मान सम्मान और प्रतिष्ठा की चाहत बहुत ज़्यादा रहती है। लेटर एज में ज़्यादातर आपका फॉरेन की तरफ झुकाव देता है। तो इस प्रकार की Rahu की दशा रहेगी अगर आपका मकर लगन है और मकर लगन में Rahu प्रथम भाव में ही स्थित है।